हेलो दोस्तों, मैं संदीप मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल S M CLASSES में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम Rabbit से जुड़े हुए ऐसे MCQ सॉल्व करेंगे जो कि प्रीवियस ईयर आपके TGT, PGT, LT, GIC और इसके अलावा बायोलॉजी से जुड़े हुए जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हुए हैं उन सभी एग्ज़ाम में इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं Rabbit से जुड़े हुए 50 प्लस MCQ एक ही वीडियो में लेकर आया हूं। तो वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है आपके आने वाले यूपी TGT PGT biology के लिए। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा और पूरा देखिएगा। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो हमारा आज का पहला क्वेश्चन है number of lobes in right and left lungs of rabbit are, यानी कि खरगोश के दाएं व बाएं फेफड़े में पिंड की संख्या होती है। तो खरगोश के फेफड़े के दाएं तरफ 4 लोब्स होते हैं और बाएं तरफ 2 लोब्स होते हैं। तो इस हिसाब से देखा जाए तो हमारा जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है। अगला क्वेश्चन है Haversian system is characteristic feature in the bone of, यानी कि हेवर्सियन व्यवस्था हड्डियों का एक प्रमुख लक्षण है। तो यह प्रमुख लक्षण किसमें पाया जाता है? तो आपको बता दें कि हेवर्सियन सिस्टम पाया जाता है मैमल्स में और यहाँ पर मैमल्स का एक ही एग्जाम्पल दिया हुआ है Rabbit. तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है। अगला क्वेश्चन है atlas vertebra of rabbit is characterised by, यानी कि खरगोश की एटलस कशेरुकी की विशेषता है। तो यदि हम बात करें खरगोश के एटलस की विशेषता की, तो इसमें जो सेंट्रम है वो अब्सेंट होता है, तो पहला ऑप्शन आपका सही है। इसके अलावा एटलस में प्री जाइगोपोफाइसिस और पोस्ट जाइगोपोफाइसिस ये दोनों भी अब्सेंट होते हैं। तो इस हिसाब से देखा जाए तो हमारा जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है, ऑल द एबव कैरेक्टरिस्टिक। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, the glomeruli in rabbit are limited to, यानी कि शशक के वृक्क में ग्लोमेरुलाई सीमित होते हैं। तो आपको बता दें कि शशक के वृक्क में ग्लोमेरुलाई सीमित होते हैं कॉर्टेक्स तक। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है, कॉर्टेक्स। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है fertilization of ovum take place in rabbit, man and other placental mammal is, मानव, शशक एवं अन्य आवली स्तनियों में निषेचन कहाँ होता है? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मानव, शशक और जितने भी मैमल्स हैं उनमें पूछा हुआ है कि जो फर्टिलाइजेशन है वो कहाँ होता है। तो सिंपल सा है, मैन की अगर बात हो रही है तो हम सिंपली समझ सकते हैं कि इनमें जो फर्टिलाइजेशन होता है वो होता है फैलोपियन ट्यूब में। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है Cowper's gland is present in, यानी कि काउपर ग्रंथि होती है इसमें। तो काउपर्स ग्लैंड पाया जाता है मैमल्स में, तो इस हिसाब से आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी Rabbit.
आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है the third ventricle is found in the, यानी कि तीसरा वेंट्रिकल पाया जाता है। तो यह पाया जाता है ब्रेन ऑफ रैबिट्स, यानी कि खरगोश के मस्तिष्क में। तो आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है the kidney of adult rabbit are, यानी कि वयस्क शशक के वृक्क होते हैं। तो हम सभी जानते हैं कि जो खरगोश है ये मैमल को रिप्रेजेंट करता है और मैमल्स में मेटानेफ्रिक टाइप किडनी होती है। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है, मेटानेफ्रोस। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है gestation period of adult is, यानी कि खरगोश का गर्भकाल है। तो खरगोश का गेस्टेशन पीरियड होता है लगभग 31 से 30 दिन। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है, यहाँ पर दिया हुआ है 28 से 32 दिन। अगला क्वेश्चन है in rabbit cotyloid bone is present in. तो क्वेश्चन में पूछा हुआ है कि जो Rabbit है उसमें कॉटलॉइड बोन कहाँ पाया जाता है। तो कॉटलॉइड बोन पाया जाता है पेल्विक गर्डिल में। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है the vertebral formula of rabbit is code. तो वर्टिब्रल फार्मूला पूछा हुआ है Rabbit के लिए, तो इसका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है C seven T twelve L six S four C D sixteen. तो Rabbit में ये वेरी करता है और ये लगभग होते हैं 45 से 47। अगला क्वेश्चन है animal eating their faeces to redigest cellulose content are called. तो कुछ एनिमल ऐसे होते हैं जो कि अपने मल को खा लेते हैं क्योंकि उन्हें सेलुलोज को रीडाइजेस्ट करना होता है। तो ऐसे एनिमल को क्या कहते हैं? तो ऐसे एनिमल को कहते हैं हम कोप्रोफैगस। तो जो खरगोश है यह एक कोप्रोफैगस एनिमल है। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है डायस्टेमा इज ए. तो यहाँ पर आपसे पूछा हुआ है कि डायस्टेमा क्या होता है। तो जो तीत होते हैं, तीत के बीच जो गैप होता है उसी को हम बोलते हैं डायस्टेमा। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है floating ribs are found in, यानी कि फ्लोटिंग पसलियाँ पाई जाती हैं। तो फ्लोटिंग पसलियाँ Rabbit में भी पाई जाती हैं, मैन में भी पाई जाती हैं। तो यहाँ पर दोनों ऑप्शन सही है। फ्लोटिंग रिब्स होता क्या है? जो पसलियाँ स्टर्नम तक नहीं पहुँच पाती उन्हें हम फ्लोटिंग रिब्स कहते हैं। खरगोश में 10वें, 11वें और 12वें रिब्स को हम फ्लोटिंग रिब्स कहते हैं। अगला क्वेश्चन है zygomatic arch is found in the. तो जो जाइगोमेटिक आर्क होती हैं ये पाई जाती हैं अपर जा ऑफ Rabbit, यानी कि राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है the zygomatic arch of rabbit is made up of maxilla, squamosal and. तो Rabbit की जो जाइगोमेटिक आर्क होती हैं वो बनी होती हैं स्क्वेमोजल, मैक्सिला और जुगाल से। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी।
अगला क्वेश्चन है cell of ruber are found in, यानी कि रूबर कोशिकाएं पाई जाती हैं। तो रूबर कोशिकाएं खरगोश के ब्लास्टोसिस्ट में पाई जाती है। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है in rabbit xiphoid cartilage is present in. तो क्वेश्चन में पूछ रहा है कि जो Rabbit है, Rabbit में जाइफॉइड कार्टिलेज कहाँ पाया जाता है? तो यह पाया जाता है स्टर्नम में। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है sigmoid notch in rabbit is found in. तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है रेडियो अल्ना। अगला क्वेश्चन है acromion process is found in the bone of rabbit. इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है option B scapula of pectoral girdle. अगला क्वेश्चन है the cheek bone in rabbit is the. तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी जाइगोमैटिक। अगला क्वेश्चन है adjoining bone of frontal in rabbit skull are. तो राइट ऑप्शन है option A nasal and parietal. चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है obturator foramen of rabbit is found in. तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए पेल्विक गर्डिल।
तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आपको आज का वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में इसे शेयर करना मत भूलिएगा। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करिएगा और ऊपर की ओर जो ऑल का ऑप्शन है उसे सेलेक्ट कीजिएगा ताकि जब भी मैं इस तरह के वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप पर पहुँचे। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।